नमस्कार दोस्तों, गैजेट शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों आगे जानेंगे दस हज़ार रुपये से कम कीमत में एक शानदार मदरबोर्ड के बारे में जो आता है एम एस आई ब्रांड से। इस ब्रांड का motherboard model B six six zero M E, इसकी कीमत है फिलहाल नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। दस हज़ार रुपये से कम कीमत में यह सबसे बढ़िया विकल्प है भारतीय बाजार में। तो आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। शुरू करते हैं जानने से इसके खास खूबियों एवं कार्य निष्पादन क्षमता को। इस मदरबोर्ड का सॉकेट है इंटेल सत्रह सौ और चिपसेट है बी सिक्स सिक्स जीरो। इस मदरबोर्ड पे फिट होंगे इंटेल ब्रांड के ट्वेल्थ और thirteen generation C P Us. Overclocking को सपोर्ट करता है यह मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड पे दिया गया एस एस डी स्लॉट जो डायरेक्टली कनेक्टेड है सी पी यू के साथ। रैम टाइप है डी डी आर फोर। इसमें दिया गया है टी पी एम हेडर। यह मेड इन ताइवान प्रोडक्ट है। ऑनलाइन खरीदेंगे, अमेजन से खरीदेंगे तो मिलेगी दस दिन की रिटर्न वारंटी। ब्रांड की तरफ से मिलेगी तीन साल की कंप्लीट सर्विस वारंटी। तो दोस्तों M S I B six six zero M E motherboard में है चिपसेट इंटेल ब्रांड का बी सिक्स सिक्स जीरो। तो आइए जान लेते हैं चिपसेट के बारे में। यह चिपसेट लॉन्च हुआ था क्वार्टर वन दो हज़ार बीस में। यह सपोर्ट करता ओवरक्लॉकिंग। चिपसेट सी पी यू के साथ कनेक्ट होता है डी एम आई लेंस के द्वारा। डी एम आई का लेटेस्ट वर्जन है फोर पॉइंट जीरो जो कि दिया गया है यहाँ पर, और मैक्स लेन अवेलेबल है आठ, यहाँ पे दिया गया है चार। यह चिपसेट सपोर्ट करता है P C I Express three point zero, four point zero, जबकि मार्केट में आ चुका है five point zero. P C I Express configuration यह सपोर्ट करता है एक्स वन एक लेन, एक्स टू दो lane, X four four lane. P C I Express की अधिकतम लेंस जो यह चिपसेट सपोर्ट करेगा वह है चौदह। यह चिपसेट अपने हर एक चैनल के द्वारा दो रैम स्लॉट को सपोर्ट करती है। यू एस बी के लिए यह सपोर्ट करती है version three point two generation two, जिसका डेटा ट्रांसफर होता है up to twenty gigabits per second, और साथ ही सपोर्ट करता है U S B two point zero. और यह इंटेल चिपसेट सपोर्ट करता है मैक्स यू एस बी पोर्ट्स बारह। साथ ही यह सपोर्ट करता है इंटेल वाईफाई सिक्स ई जो कि है वाईफाई का लेटेस्ट वर्जन। साथ ही यह चिपसेट सपोर्ट करता है ये सारे एडवांस टेक्नोलॉजीज जिसको डेवलप किया है इंटेल ब्रांड ने रिलायबल पी सी के लिए, स्टेबल पी सी के लिए, फास्ट पी सी के लिए और सिक्योर्ड पी सी के लिए। अब आ जाते हैं मदरबोर्ड पर और जानते हैं इसके एक्सपेंशन स्लॉट के बारे में। इसका पहला एक्सपेंशन स्लॉट है P C I Express four point zero sixteen lane के साथ, जो डायरेक्टली कनेक्टेड है सी पी यू के साथ। इसमें जो भी फिट करेंगे वह डायरेक्टली कम्युनिकेट करेगा सी पी यू के साथ। दूसरा एक्सपेंशन स्लॉट है P C I Express three point zero एक लेन के साथ, और यह कनेक्टेड है सी पी यू से भाया चिपसेट। यह पोर्ट कनेक्टेड है चिपसेट से और चिपसेट कनेक्टेड है सी पी यू से।
इसके अलावा दिए गए साटा थ्री के चार पोर्ट्स, हर एक पोर्ट सपोर्ट करता है six gigabits per second speed. तो रियल लाइफ में इसका स्पीड हो जाता है छह सौ एम बी पी एस का, छह सौ मेगाबाइट्स पर सेकेंड। और साथ ही दिया गया सपोर्ट एडवांस्ड मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन का, RAID zero, RAID one, RAID five, RAID ten. Motherboard पे दिए हुए एक्सपेंशन स्लॉट का इस्तेमाल अधिकतर होता है ग्राफिक्स कार्ड के लिए। और जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि इस मदरबोर्ड में दिए गए हैं P C I Express four point zero sixteen lane के साथ, जो डायरेक्टली कनेक्टेड है सी पी यू से। तो इसका इस्तेमाल आप करेंगे ग्राफिक्स कार्ड के लिए। और यहाँ पे आपको मिलेगा मैक्स कनेक्शन स्पीड इकतीस दशमलव पाँच एक गीगाबाइट्स पर सेकेंड। आठ बिट होता है एक बाइट, तो मैं यहाँ बोल रहा हूँ गीगाबाइट पर सेकेंड। अगर आप जानना चाहते हैं कि बेस्ट ग्राफिक्स कार्ड कौन सा होगा तो फिर मैं आपको सजेस्ट करूंगा A R K take brand का Nvidia GeForce G T seven three zero four G B graphics card, जिसका मेमोरी इंटरफेस है एक सौ अट्ठाईस बिट्स का। अब आइए जान लेते हैं इस मदरबोर्ड के बैक पोर्ट्स के बारे में, इसके पीछे में दिए हुए पोर्ट्स के बारे में। दिए गए हैं तीन audio ports point, U S B two point zero के दो पोर्ट, R J forty five, इसके बाद U S B three point two के दो port, U S B two point zero के दो पोर्ट और उसके बगल में पी एस टू पॉइंट। यहाँ पर आप कनेक्ट करेंगे माउस को और कीबोर्ड को। डिस्प्ले के लिए इसमें दिया गया है दो कनेक्शन पॉइंट्स, पहला है वी जी ए और दूसरा है H D M I. Front side में जो कनेक्शन पॉइंट्स होते हैं उसको कनेक्ट करने के लिए मदरबोर्ड पे होता है हेडर, तो हेडर के द्वारा आप कनेक्ट कर पाएंगे U S B type A three point two के दो port, U S B type A two point zero के दो पोर्ट और साथ ही थ्री पॉइंट ऑडियो। इसके हेडर दिए गए हैं मदरबोर्ड पर और ये सारे पोर्ट्स होंगे फ्रंट साइड में। कैबिनेट में होता है फ्रंट साइड में पोर्ट्स। अगर आप जानना चाहते हैं कि कौन सा मदरबोर्ड कौन सा माउस ज़्यादा बढ़िया होगा तो मैं फिलहाल इस्तेमाल करता हूं H P X five hundred optical mouse three buttons के साथ। मैं इसका फिलहाल चौथा यूनिट इस्तेमाल कर रहा हूं। कीबोर्ड में मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक बैकलिट कीबोर्ड और सबसे बढ़िया बैकलिट कीबोर्ड है H P K five hundred F. इस कीबोर्ड और माउस को खरीदने का लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब आइए जान लेते हैं इस एम एस आई motherboard पे दिए गए रैम स्लॉट्स के बारे में। दिए गए रैम स्लॉट्स का टाइप है D D R four, RAM slots है दो और दिए गए रैम स्लॉट सपोर्ट करेंगे ये सारे फ्रिक्वेंसीज इक्कीस सौ तैंतीस, छब्बीस सौ छियासठ, उनतीस तैंतीस, बत्तीस सौ। Max total RAM size support होगा चौंसठ जी बी, बत्तीस जी बी प्लस बत्तीस जी बी, हर एक स्लॉट में अधिकतम बत्तीस जी बी। अब आए जान लेते हैं मेमोरी के बारे में। एस एस डी को कनेक्ट करने के लिए इस मदरबोर्ड पे दिया गया है एम पॉइंट टू स्लॉट, जो डायरेक्टली कनेक्ट होता है सी पी यू के साथ।
आपको खरीदना है M point two M की वाला S S D. Form factor होगा बाईस बयालीस, बाईस साठ, बाईस अस्सी, इन तीनों में से कोई एक। मैक्स कनेक्शन स्पीड होगा चार हज़ार मेगाबाइट्स पर सेकेंड। और ये दो एस एस डी मैं आपको सजेस्ट करूंगा। पाँच सौ जी बी वाले की कीमत है पच्चीस सौ चौवन रुपये, वन टी बी वाले की कीमत है उनचास सौ पचहत्तर रुपये। इन दोनों को खरीदने का लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एक्स्ट्रा स्टोरेज जोड़ने के लिए इस मदरबोर्ड पे है SATA port, SATA three six gigabits per second वाले चार पोर्ट, जिससे मैक्स कनेक्शन स्पीड मिलेगा छह सौ मेगाबाइट्स पर सेकेंड। और यह कनेक्टेड है चिपसेट से, कनेक्ट होगा सी पी यू से वाया चिपसेट। फॉर्म फैक्टर आपको लेना है two point five inch. S S D अगर आपको चाहिए तो दो ऑप्शंस मैं आपको सजेस्ट करता हूं टू पॉइंट फाइव इंच में। पहला क्रूशियल ब्रांड का, दूसरा सैमसंग ब्रांड का पाँच सौ जी बी। एच डी डी में चाहिए तो फिर मैं आपको सजेस्ट करूंगा सीगेट का वन टी बी बहत्तर सौ आर पी एम वाला, इसकी कीमत पड़ेगी पाँच हज़ार नौ सौ पचपन रुपये। अब आइए जान लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। मॉनिटर से कनेक्ट करने के लिए इस मदरबोर्ड पे दिए गए हैं दो ऑप्शंस। पहला है H D M I two point one जो सपोर्ट करता है H D R high dynamic range, और यह पोर्ट सपोर्ट करता है four K content at sixty hertz speed. दूसरा ऑप्शन है वी जी ए पोर्ट जो सपोर्ट करता है full H D at sixty hertz speed. ये दोनों पोर्ट तब काम करेंगे जब सी पी यू में दिया गया है इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स। जब आप लगाते हैं एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड तो उसमें दिया हुआ रहता है अलग से कनेक्शन पोर्ट्स। अब आइए जान लेते हैं इस एम एस आई motherboard के ऑडियो फीचर्स। इसमें है Realtek seven point one channel audio system और आपको मिले बेस्ट ऑडियो एक्सपीरियंस, इसके लिए इसमें दिया गया है ऑडियो बूस्ट चिप। और अगर आप जानना चाहते हैं कि कौन सा स्पीकर बढ़िया होगा तो फिर मैं आपको सजेस्ट करूंगा एफ एन डी ब्रांड का E two hundred sound bar. इसको मैं खुद इस्तेमाल करता हूं। इसका मैक्स ऑडियो आउटपुट है तीन वाट और यह साउंड बार स्पीकर जनरेट करती है loud and clear sound with deep bass. दोस्तों अब आइए जान लेते हैं इस मदरबोर्ड पे दिए गए कनेक्टर्स के बारे में। चौबीस pin A T X main power, eight pin A T X twelve volt power, four pin C P U fan, four pin system fan, front panel audio, front panel U S B, system panel connector, chassis intrusion, T P M module, C M O S jumper. दोस्तों अब आइए जानते हैं इस मदरबोर्ड के अदर डिटेल्स। इसका फॉर्म फैक्टर है माइक्रो ए टी एक्स और उसके द्वारा सपोर्टेड ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज टेन और साथ ही इसमें दिए गए हैं एल ई डी लाइट system. इस मदरबोर्ड के लिए सबसे बढ़िया कैबिनेट होगा ए एन टी ब्रांड का, जिसकी कीमत है फिलहाल चार हज़ार रुपये। और एस एम पी एस मैं आपको सजेस्ट करूंगा फिर से ए एन टी ब्रांड का, जिसकी पावर कैपेसिटी है, लोड कैपेसिटी है पाँच सौ वाट।
दोस्तों दस हज़ार रुपये से कम कीमत में इंटेल ब्रांड के दो चिपसेट वाले मदरबोर्ड उपलब्ध हैं फिलहाल, H six one zero, B six six zero, और ये दोनों चिपसेट सपोर्ट करते हैं इंटेल के twelfth and thirteenth generation C P Us. अगर आप एक कस्टम कंप्यूटर सिस्टम बिल्ड करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं इंटेल ट्वेल्थ जनरेशन और थर्टीन जनरेशन सीपीयूज के साथ, और चाहते हैं एक मदरबोर्ड दस हज़ार रुपये से कम कीमत में, तो सबसे बढ़िया विकल्प है वो मदरबोर्ड जो आता है चिपसेट बी सिक्स सिक्स जीरो के साथ। और इस चिपसेट के साथ अभी सबसे बढ़िया मदरबोर्ड उपलब्ध करवा रही है एम एस आई ब्रांड, और एम एस आई ब्रांड का B six six zero M E model, जिसकी कीमत है नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। इस मदरबोर्ड और इसके रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है मैंने सब आपको बता दिए, और जो भी बेस्ट प्रोडक्ट उपलब्ध है वो मैंने सब बता दिए। उन सबको खरीदने का लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। दोस्तों M S I B six six zero M E motherboard को खरीदने का लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और इसके बारे में विस्तार से जानने के लिए आज एक गैजेट्स डॉट शिक्षा पर, वहां पर आप जान पाएंगे कि दस हज़ार रुपये से कम कीमत पर और कौन कौन से बढ़िया मदरबोर्ड उपलब्ध है भारतीय बाजार में, जिसको आप कंसीडर कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको यह रिव्यू प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for your time.